Hello Friends! Welcome to Kevalli Classes! I am Kumar Satyam और आज हम लोग देखेंगे Topographies Found by Erosional Agents पिछले classes में वेदिरिंग देखा और Erosion देखा Erosion के साथ साथ हमने देखा था कि कि कितने टाइप के Erosion हो सकते हैं क्या-क्या Agents हो सकते हैं यह हमने पिछले class में deal किया था इस class में हम लोग देखने वाले हैं कि जो हमारे rivers हो गये हैं या फिर other winds हो गये हैं या oceanic currents हो गये हैं इस तरह के agents क्या क्या आकरितियां topographies का formation करते हैं उससे जाने से पहले हम लोग ये देखेंगे कि river जो है हमारा वो अपने origin से लेके mouth तक it means अपने जहां से उसका उद्गम है वहां से लेके वो जहां पर खत्म होता है वहां तक का उसका phase क्या है यह primary knowledge basic knowledge river के बारे में इस class में तो चलिए हम लोग देखते हैं river जो है हमारा वो phase में divided है different phases river का from origin to mouth it means जहां से वो शुरू हुआ है और जहां पर वो खत्म हो रहा है वो हो गया उसका mouth और उसों हम three stages में divide करते हैं youth stage, mature stage और old stage इसको मैं आपको एक example से बताना चाहूंगा माल जिए किसी व्यक्ति का उम्र 75 years है अगर इसको हम three stages में divide करें तो 0 to 25 फिर 25 से 50 फिर 50 से 85 यह तीन phase आज imagine करके रिवर का भी हम लोग साथ में देखते हैं तो youth stage यह हो गया हमारा इसे हम बोलते है youth stage for example इसमें देखते हैं कि rate of flow क्या होगा maximum पानी का बहाव जो रिवर का होगा वह अपने maximum पे होगा सबसे ज्यादा स्पीड में youth है तो speed तो होना अनिवार है और इसका transportation capacity भी सबसे ज्यादा हो गया यह पानी सबसे ज्यादा अपने साथ particles हो गया lumps of rocks हो गया other materials को carry forward करेगा तो transportation इसका हाय होगा इसका transportation होता है आपका transportation capacity velocity to the power six जो पानी का velocity है उसका six power वर्टिकल इरोजन इसमें होता है यानि डिपनिंग उप वैली इट मिंस यह इस तरह का erosion ज्यादा करता है इट मिंस यह डीप ज्यादा इरोड करता है डीप ज्यादा वह तक ज्याता है तो वर्टिकल इरोजन में यूथेज हमारा होगा यूथेज में जब रिवर होगा तो हमारा यह सब होगा rate of flow maximum transportation capacity आए और वर्टिकल इरोजन होगा अब आते हम लोग मैच्योरेज में मैच्योर थोड़ा मैच्योर हो गया है अब उतना फास्ट रहा नहीं means 25 to 50 का एज हम प्लेन में आ गया है सांत हो गया है इसका transportation capacity becomes low थोड़ा सा कम हो गया है as compared to youth age river performs lateral erosion as well as vertical erosion यहां पर सी vertical erosion हो था हमारा मतलब यह अब मैच्योरेज में यह भी होगा it means इस टैप से भी horizon होगा दोनों आक्सिस में डाउन भी और ऐसे भी it means lateral erosion भी और वर्टिकल इरोजन भी यह हो गया हमारा मैच्योरेज आप पहुंच के हम व्रिधा व्रास्था में 50 to 75 means old age अब old image में फेज before falling down into the mouth एक परसन की बात करें तो death से पहले और रिवर का इंड होने से पहले जो phase होगा उसे हम बोलेगे old age old age speed become slow speed slow हो जाएगी रिवर की transportation cost become zero अब रिवर बुड़ा हो गया है ना old age है तो वो क्या transportation करेगा so transportation नहीं करेगा transportation capacity is zero river starts to deposit debris river क्या करेगा ज्याद़ कोई movement करेगा नहीं जो उसके साथ आ रहे हैं उन्हें क्या करना लगेगा वो deposit करने लगे तो यह थी हमारे तीन स्टेजेज जिसमें river अपना whole life गुजार देता है अब हम लोग इससे आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि river अपने youth age में कौन-कौन सा topography form करता है mature age में कौन सा topography और old age में कौन सा topography form करता है तो इस class में हम लोग इस पे deal करेंगे तो हम लोग इन अभी देखा topography को उसमें river के young age, mature age और old age को अब हम लोग देखते हैं क्या-क्या topography या फिर हम कहें structure form हो रहे हैं river के youth age में जैसा कि आप board पे देख रहे हैं मैंने diagram बताया हुआ है जिसका मैं पूरा description आपको बताने वाला तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं topography is formed by river in youth age, youth age में river क्या-क्या structure बना रहा है पहला pot holes, नाम से ही पता चल रहा है, water जब in करें और pot holes जैसा structure बना है, it means round shape में अगर structure बना है, इसे हम बोलेंगे pot holes, अगर वो V shape में structure बना है, पानी का entrance के साथ यह आपका hundred meter से लेके thousand meter तक deep हो सकता है, और जो maximum deep point होता है इसे हम लोग बोलते हैं George, जो की end point हो सकता है, V shape value का तो अगर whole shape में बना है, round shape में, whole shape में, pot structure में, तो बोलेंगे pot holes और अगर V shape में बना है, तो हम इसे कहेंगे V shape valley, जिसमें होता है George Next हम देखते हैं Canyon, Canyon हमारा I shape होगा, यह इस direction में होगा, देख लिजिए यह इस तरह, तो यहां क्या होगा, water का entrance से, यह हमारा deep हो जाएगा, तो यह I shape valley form करता है, Next time हम चलते है rapids और waterfall, rapids और waterfall में ज्यादा difference नहीं है, rapids हमारे waterfall से थोड़ा कम depth पर यह structure formation होता है, यह हमारा हो गया hard rock, यह structure, और यह हो गया हमारा बीच में कहीं soft rock, तो water का जब जाएगा flow, तब hard rock को तो damage नहीं करेगा, लेकिन, वो soft rock को क्या करेगा, erode करता चलेगा, तो water का flow आपको दिख रहा होगा, और structure भी साफ नजर आ रहा है, की, drop and crisp form में है, उपर नीचे, तो ऐसा structure बनने पर हम बोलते हैं, यह होगी हमारा rapids, last structure जो यूथेज का है, वो बोलेंगे हम waterfall, means हमारा rocks ऐसे है, शुरू में तो वो सीधा ही रहेगा, लेकिन जैसे जैसे water का flow होगा, वो कटेगा, और यह round shape लेगा, य P, L, I, F, cliff, और water हमारा flow के इस तरह से गिरेगा, इसमें भी soft rocks और hard rocks हो सकते हैं, ठीक है, और यह structure form करता है, तो rapids हो गया हमारा, कम depth का structure के साथ, और waterfall हो गया हमारा, ज्यादा depth structure के साथ, यह था 5 topography जो यूथेज में form होता है, pot holes, v-shaped valley, canyon, rapids और waterfall, आज की class यहीं तक है, next class म हम लोग topographies देखेंगे mature age की, साथी साथ old age की, आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं, यह हमें comment box में ज़रूर बताएं, साथी like करें, subscribe करें और share करें, thanks for watching